हेलो गाइस वेलकम टू डॉक्टर स्प्लेस अकेडमी प्लेटफॉर्म आ गए एक और मास्टर दी ओपीडी के कैस के साथ मेरा नाम है डॉक्टर शेक मौमत उजयफा वेलकम आज का हमारा बहुत एक इंपॉर्टेंट के से ओपीडी का शिंगल्स और इसके हवाले से हम बहु सब्सक्राइब बढ़ेगा मोटीवेशन बढ़ेगा तो हम जदा से जदा वीडियो अप्लोड करेंगे ऑर अच्छे से अच्छा कॉंटेंट याप विडियो अफ्लेस आएंगे चाहिए अब हन्यारी चीह कवरोगेंगे तो इसके लावगा मने अलग से तॉपिक्स्री तो इसका एक और नाम होता है इसको हम कहते हैं हर्पीस जोस्टर तो इसको हम क्या कहते हैं हर्पीस जोस्टर ठीक है हर्पीस जोस्टर या फिर शिंगल्स दोनों नामों से आपको यह देखने को मिलता है बिसिकली यह होता क्या है यह आपका एक वाइरल इंफेक्शन होता है वाइरल इंफेक्शन का नाम होता है वैरिसेला जोस्टर वाइरस जब पहली दफा इंफेक्ट करता तो ये early stages of life होती है जब ये develop कर देता है बात में हम discuss करेंगे इस topic को आपने बहुत सुनावा होगा इसका नाम chicken pox ठीक है तो chicken pox जो है ये first time जब effect करता है तो patient को chicken pox होते है और ये आपको शुरू में देखता है बच्चों के अंदर जो के छोटे बच्चे होते हैं काफी उन जोड़ कर जाता है थोड़े time के लिए कुछ period के लिए वो होता है आपका dorsal ganglion ठीक है तो ये dorsal ganglion क्या होता है ये मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं सबसे पहले आपका ये virus आया वरिसोल जोस्टर वाइरस ये आपके आके body उपे effect कर रहा तो patient को क्या हो गया chicken pox हो ग जापर ये जाकर छुप जाता है या कुछ time के लिए suppress रहता है उधरी in active form में रहता है ये अच्छा word है in active form में रहता है वो आपकी जगा होती है basically कौन सी वो होता है आपका dorsal ganglion dorsal ganglion क्या होता है basically आपको जाहरी बात है basic nervous system अगर आप देखें तो यहां हमारे brain में ये spinal nerves जो होती है ये different different spinal nerves होती है कुछ motor होती है कुछ sensory nerves होती है अगर हम एक spinal cord का section लें तो spinal cord के section लेने में यहां से कुछ नीचे के side से fibers निकलते हैं जिसको हम कहते है ventral fibers ठीक है और कु dorsal fibers ये body के भार जाते हैं यहां पर एक ganglion होते है ganglion किसे कहते हैं basically ganglion कहते हैं collection of the cell body outside the central nervous system तो ये जितना भी brain के अंदर होता है collection of the cell bodies इनको अगर मिसाल के तौर पर अभी मैं थोड़ सा क्यूंकर explain कर रहा हूं तो आपको हर चीज समझ में आनी चाहिए ये बहुत important है अ झाहते हैं तो इसको हम क्या कहते है nucleus अगर ये collection of the cell body ये कहां पर मौझे अगर आपके central nervous system में मौझूद हुए तो हम इसको nucleus कहते हैं और अगर यह collection of the cell body is outside the central सब्सक्राइब लाइन तो समझ गाए गेंग्लियान तो बिसिकली यह गेंग्लियान और यह दॉट इसके अंदर यह आपका वायरस जो होता है यह इनक्टिव फॉर्म में मौजूद होता है ठीक है अब यह सेंसरी नर्स आपकी डगा-जगा बॉड़ी में जारी होती है जैसे स्ट्रस Eltern अब्जित करें तो सब्सक्राइब खाय रहा है खोई ऐसा हो सकता है जो chroni stress के अंदर है तो उसके अंदर क्या होता है कि यह malnition patient के अंदर होता है जो basically खाना पिना पीना यह यह फिर ईसी फॉज़ा से गास्टो इस शुत 裂रे चिरी ही से आपनी do को जाता है like Ultimate को चाहे एंदर हो जाएगा ये आपके गैंगलियान के अंदर एक्टिव होगा और ये आपकी नर्फ फाइबर्स के थूरू ये नर्फ फाइबर्स जहां जा जा रही होंगी ये महाँ पर एफेक्ट करेगा जारी बात ही जब वाइरस अपनी डिविजन स्टार्ट करेगा तो आपके टी लिंफो साइट से आगे जो थोड़े बहुत है इस से लड़ने के लिए तो क्या होगा उसके नतीजे में कि आपकी sensory nerves damage होंगी, damage होने के चक्कर में patient को burning sensation, severe pain, तो arm skin liens से इसमें क्या फर्क होता है, इस patient में neuropathic pain होता है, यानि कि burning sensation हो रही है उस जगह पे, जहां पर ये blister सुवे में, यानि कि जो दानेश टाइप के पड़े में, vesicles बने में, उसम वो unilateral होते हैं, और अक्सर ये आपके, कम dermatomes को, यानि कि आपको उपर की 3 देखेंगी, या नीचे की 3 देखेंगी, तो छोटे-छोटे area को effect करते हैं, और unilaterally, body के किसी एक side पर मौझूद होते हैं, या तो right पर होगा, या left पर होगा, या garden की right पर होगा, या garden की left पर होगा इसी तरीके से किसी एक side पर मौझूद होते हैं, तो ये आपको clear होगा होगा, इसका mechanism के किस तरीके सो होता है, और ये सारी चीज़ आपको समझ में आगो, यूंकि तो ये dot cell root ganglion के अंदर ये fibers, ये basically virus होता है, ये inactive form में होता है, ये activate होने के बाद आपके nerves के थुरूई आ इसका mechanism हो जाते हैं, blisters ये vesicles, vesicles बहुत common रहते हैं, vesicles ये blister में क्या होता है, flute filled होता है, अक्सर आपको जो harpes virus दिखता है, उसके अंदर vesicle formation होती है, ये भी बहुत important है, तो ये reactivation की वज़़ा से shingles develop हो जाते है, अच्छा बच्चों में बहुत uncommon होता है, ज्यादा तर आ आपके immunocompromisation के chances जादा होते हैं, तो वो जादा तर आपको old age patient में बहुत commonly नजर आता है, चले हम लोग अपना case देखते हैं, अभी आपको सारा mechanism वगरा में थोड़ा explain करने की कोशिश करिए, अब हम लोग आ जाते हैं अपने case पर, तो हमारे पास patient आया है, शामीर, 19 years old, male patient है, occupation basically university student है, शामीर present to the outpatient department with a chief complaint of a painful rash on his abdomen and back, तो patient आया है एक painful rash के साथ जो इसके abdomen पर है और back पर मौझूद है, अब हम थोड़ी detailed history लेते हैं, जाहरी बात है, वो हमें सारी चीज़े clear करती है, इस से हमें, थोड़ी सी हमें समझ ले, पूरी concise information है, तो वो देख लेते हैं, तो important points को हम नोट कर लेते हैं, आपको पता है, तो rash हमने नोट कर लिया, emerge approximately three days ago, तो यह कब से हुआ वा है, duration पूछी, तो three days ago, he described the rash initially appearing as a small red bump on Shamir's right abdomen, तो आपको यहाँ पर पता लग रहा है कि यह एक side पर हो रहा है, यह बोला है कि right abdomen की side पर यह rash develop होना start हुआ है, and back, ठीक है, त course of these three days, the rash rapidly progressed, evolving into the fluid filled blisters, तो यहाँ पर उसके बाद यह क्या हुआ, कि पहले rash पड़ा, उसके बाद यह fluid filled blisters बन गए, शामिर experienced intense pain, तो यहाँ पर patient को intense pain हो रहा है, burning sensation हो रही है, तो आपने याद रखना है, intense pain, burning sensation, यह सारे neuropathic pain होता है, nerve distribution की वज़ा से होता है, जो sensory nerves है, जा फिर burn feel होता है, cold feel होता है, वो किस वज़ा से होता है, आपकी sensory fibers की वज़ा से, अगर हम उसको disrupt कर देंगे, तो patient को automatically feeling आना शुरू हो जाएगी, तो यहाँ पर intense pain हो रहा है, और burning sensation हो रही है, localized to the area of the rash, और यह कहाँ पर मौझूद है, यह area of the rash पर मौझूद है, यह बहुत important ह कभी का बार क्या होता है, कि generalized pain के साथ patient आ जाता है, कोई basically आपका skin rash लेके, तो वो बिल्कुल different condition है, वो इस condition से नहीं मिलती जुलती, यहाँ पर क्या है, जहाँ पर rash हो वा है, उसी जगह पर pain हो रहा है, यह बहुत important है, अच्छा, which has been progressively worsening since its onset, the patient note the clustered appearance of the blister and the linear pattern following the distribution of the dermatome, त patient को जो बिल्कुल जहाँ पर right side पर abdomen पर यह rash बन रहा था, तो यह किस form में बन रहा था, सबसे पहले linear form के अंदर बन रहा था, यानि के straight line के अंदर, एक rash होता है, जो horizontal बनता है, यानि के, एक side से शुरूआ, right से शुरूआ, left पर, left से शुरूआ, right पर, एक होता है, जो horizontally बन dermatome, यहाँ पर patient की, जो basically skin है, उसकी dermatome के साथ जाहरी बात है, nerves के साथ साथ यह fibers बन रहे है, अर्शा में, right T7 dermatome, अच्छा, यह T7 dermatome, यह तो आपको examine करके पता लगेगा, और यह आपको dermatome, थोड़ी बहुत याद भी होनी चाहिए, अच्छा, अगर आप यहाँ पर देखे हैं, तो basically T7 यहां से start होती है, और फिर इसके साथ साथ patient का जो rash है, बिल्कुर right side पर इसके साथ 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 हो रहा है, तो यह T7 dermatome, यानि कि center of the abdomen से patient को rash बनना स्टार्ट हुआ है, अच्छा, बार यह याद भी ना हो, तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि हमारी treatment से, या फिर patient की diagnosis से, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको थोड़ा सा अगर इसका idea है, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंसी nerve की दर supply करती है, थोड़ा बहुत आपको अपको पता है, इसके लिए बहुत सारे नमोनिक वगर है, वो मैं कभी बात में discuss करूँगा, तो हम लो कर पारा है, जारी बात है, बहुत प्रॉब्लम होती है, including his ability to sleep, अच्छा, sleep जारी बात है, disturbance हो जाती है, क्योंकि मुसलसल बर्निंग संसेशन हो रही है, फिर एक साइट पर करवट लेने में मसला, वो सारे प्रॉब्लम होते है, participate in the normal play and social interaction, शामीर मेंशन डैट the pain seems to be worsened with the movement and touch, तो यहाँ पर अभी अभी मैं आपको बताया है, कि touch और movement के साथ यह और भी increase होता है, वजह क्या है, क्योंकि sensory nerves जो होती है, वो बहुत sensitive होती है, अभी हम आपको अगर आप अपने हाथ पर touch करेंगे, किसी burning जगा पर touch करेंगे, तो आपको फॉरन फील होने लगता है, इतनी जादा stimulate होती है, तो उतने जादा आपको burning sensation, pain sensation वो फील होने लगती है, अचा, he also note that shamir appears uncomfortable and distressed due to the pain, he report that he have not attempt any specific treatment for the rash prior to the seeking medical attention, अचा, अब यहाँ पर एक बहुत important चीज़ है, कि patient को सबसे पहले हमने सारी चीज़े देख ली है, एक rash हुआ है pain को, जो linear form के अंदर अब हम आगे चलते हैं, थोड़ी सी past medical history ले ले लेते है, शामिर has unremarkable past medical history, he has been generally healthy and has had all age appropriate vaccination, तो patient को vaccinations और भी लग चुकी है, कोई ऐसी problem की बात नहीं है, और पीछे कोई ऐसी past medical history नहीं है, family history में अगर हमने patient से पूछा, there is a significant family history of not including chickenpox, तो patient की जो family history उसमें chickenpox मौजूद है, chickenpox रह चुके है, and history of shingles not present, nor other dermatological conditions, तो आपको patient में chickenpox मौजूद थे, family history में मौजू की या फिर other dermatological conditions की history patient में family में मौजूद नहीं है, तो यह भी बहुत important चीज़ है, यह हमने यह से note कर लिया, अचा अब यह बहुत बाताया था कि पहले यह virus आता है, chickenpox कर आता है, फिर उसके बाद बहुत time के लिए यह inactive form के अंदर रहता है, जब तक आपका immune system active है, यह inactive र के लावा social history बहुत important होती है, यह बहुत important होती है, यह बहुत important होता है, यह बहुत सारी infectious diseases जो होती है, वो होती है, contact, skin contact के थूरू transfer हो जाती है, या फिर ऐसा होता है, कि पहले किसी patient को था आप उसके पास गया, उसके थूरू हो गया, खास तोर पे जिसमें blister formation होती है, क्यो चीक बहुत तो यह बहुत important होती है, तो इसलिए हम social history लाजमी पूछते है, कैसा कोई चक्कर तो नहीं है, आप कैसे ऐसी जगा पे तो नहीं रहते हैं, बहुत close जगा हो इस तरीके के, शामिर lives with his parents and older siblings, he attend university regularly, but has had recent exposure to the individual with chicken pox, तो यह देखें, आभी हमें patient की social history में पता लग है, कि patient को ऐसे individual से exposure हो चुका है, जिसको chicken pox थे, तो यह भी एक हाई chances होते हैं, reactivation के लिए, there is no history of recent travel or significant environmental exposure, और बागी इस traveling की को history नहीं है, तो आगे चलते हैं, अब हम patient के system review करेंगे, और किस तरीके का में यह दिखता है, यह भी देखेंगे, सबसे पहले constitutional symptom, no fever, fatigue, जाद psychological system हमने review करा, presence of a painful rash and fluid blisters localized to the right abdomen, तो patient के right abdomen पे blister formation थी, और बाकी आपके back पर blister formation मौझ थी, अच्छा यह आप rash देखो, तो यह कुछ इस तरीके से आपको, इस तरीके से linear form के अंदर भी नजर आता है, यह आप देखेंगे, distribution के से होई विए, एक side पर आपको यह distribution नजर आ र यह C3 वाला area यहाँ पर मौझूद है, यहाँ पर अगर आप देखें तो patient की side perfect है, तो यह unilateral मौझूद होता है, इसकी सबसे अच्छी जो है, यह clinical diagnose होता है, इसके लिए test जरूर होता है, आगे चलकर हम देखेंगे, PCR test होता है, लेकिन यह जो diagnosis होता है, clinical होता है, और बहुत अच्छा, इसके लावा, neurological complaint, patient के consistent pain है, आपको यह बता दिया, patient है, severe pain है, burning sensation है, तो यह patient को मौझूद है, लेकिन इसके साथ कोई motor weakness या sensory defect मौझूद नहीं है, यह भी बहुत important चीज है, क्योंकि आगे चलकर मैं आपको पता हूँगा, disseminated, आपका एक होता है, harpes zoster, उसमें ज pneumonia, vomiting, diarrhea reported, respiratory और cardiovascular system में आपको कोई problem नजर नहीं आरी, बाकी सब चीज़े normal है, सिर्फ patient में यह blisters मौझूद है, जो के painful है, इसी तरीके से आप यह जो हमने history लिए, इसमें सारी चीज़े यहाँ पर मौझूद है, vitals वगएरा, 37 degree centigrade patient का temperature है, heart rate 100 BPM है, respiratory rate 20 है, blood pressure 100 by 60 है, normal blood pressure है, को इसके लावा हमने skin examination कर लिया, वो मैं आपको बताया है, right T7 से आपके patient में extend हो रहा है, वो सारी चीज़े यहाँ पर मौझूद है, इसके लावा यहाँ पर hyperalgesia, यानि के pain हो रहा है patient को, allodania, allodania basically कहते है हम उस चीज़े मतलब इसको आप समझ सकते हैं के patient को burning sensation या पेन हो हो रहा है, उस sensation से जो normally कुछ नहीं करती है, जैसे के मिसाल के तोर पर, अगर मैं normally skin पर अपने touch करता हूँ, तो इससे मुझे कोई burning sensation या pain नहीं होता है, सिर्फ touch की feel होता है, लेकिन जैसी patient उस side पर touch कर रहा है, जहां पर यह blister मौझूद है, तो patient को अचानक से उस touch से burning sensation और pain feel हो रहा है, जिससे नहीं होना चाहिए, उसी को हमें alodenia कहते हैं, समझ गया बात, तो इसको simple word में यह भी समझा दिया, और बाकी कोई neurological deficit नहीं है, वही सारी चीज़ है, physical examination में, तो अब हम आगे चलते हैं, अपनी main चीज़ पर आ जाते हैं, कि patient की treatment क्या होनी चाहिए, अब acyclovir हमने कितनी देनी है, हमने देनी है, 800 mg पर oral, 5 times a day, मतलब daily देनी है, कितने, मतलब 5 times daily देनी है, patient को कितने दिन के लिए, 7 to 10 days, तो 800 mg आपने patient को देनी है, पर oral, 5 times daily for 7 to 10 days, यह बहुत important, अच्छा जी, इसके लावा हम लोग यूज़ कर सकते है, famcyclovir जो के 500 mg होती है, यह ज़रा असान है, यह आपने TID, यानि कि 3 times a day देनी होती है, या 5 times a day, मतलब 5 times daily, यह ज़रा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि patient को time manage करना मुश्किल होता है, तो यह ज़्यादा बैतर option होता है, कि आप patient 3 times a, मतलब mostly TID खाले, यानि कि एक सुबा, दुपैर और शाम, यह ज इसके लावा, आपके शिंगल्स या हर्पिस जोस्टर होता है, कि patient को आपके इसमें एक और condition मौझूद है, यानि कि skin condition के लावा, patient को pneumonia मौझूद है, कोई gastrointestinal symptom मौझूद है, इसका मतलब कि वो shingles जो है, या फिर वो viral infection है, वो आपके stomach या lungs की तरब आपके आपके लाव पर बीजा चुका है अब यह थोड़ा सिवियर किसम का पेशन्ट होता है या ऐसा पेशन्ट जिसका इम्म्यून सिस्टम कॉंप्रोमाइज या ऐसा पेशन्ट जिसके ब्रेन को इंफेक्ट कर दिया जिसको हम एंसफलाइटस कहते हैं तो उन कंडिशन्स के अंदर आपने फिर 10 डेस के लिए देनी है और हर 8 घंटे में आपने यह इंजेक्शन लगाना होता है एवरी 8 आर्स तो यह आपने याद रखना है कितना 10 mg पर केजी तो यह आपने किसको देनी है जिसको डिस्सेमिनेटिड है या इम्म्यून कॉंप्रोमाइज पेशन्ट है उसको आपने यह बैद देनी है इसके लावा आप जाहिरी बाते पेशन को पेन हो रहा है पेन के लिए भी कुछ देना है अब जाहरी बाते अगर कुछ लाइट पेन है बिलूब हलका सा पेन है तो इसमें आप बेसिकली ट्रामाडोल वगर इस्तेमाल कर सकते हैं जादा तर हम लोग यह यू अगर पेशन को मोडरेट डुशिवेर पेन हो रहा है जासे के हमारे पेशन को रहा है तो इसमें जादा अच्छा ऑप्शन हमारे पास होता ही गाबा पेन्टीन एप Long इनियुरो Ellis के लिए बहृत अच्छे मेंडिकेशन इसका हमारे पास तक्रीबन हुआ एंड्रेट से ट् आप पेशनगों को दे सकते हैं तकरीबन ये भी आपने every eight hours देनी होती है पेशन को कितना every eight hours देनी है और ये तकरीबन अगर तो तिन दिन के लिए इस्तमाल करते हैं मैकशिममम थीन के लिए हिसको इस है अच्छा एप्एक्ट पड़ता है अगर नहीं Are लाप मजीड इसका डो बड़ा सकते हैं और थोड़ा सा और टायम के लिए दे सकते हैं। लगर नहीं फर्क या 24 hours में भी दे सकते हैं, यानि के 12 to 24 hours में आपने देनी होती है, ये 8 hours में देनी है, तो ये आपने याद रखना है, बेसिकली ये आपकी बहुत इच्छी medications होती है, ये mild के लिए, mild के लिए इसके लावा भी आप Acetomenafin यानि के Panadol वगएरा वो चीजे भी इस्तमाल कर सकते है लेकिन वो इतना जादा जाहरी बात है, एफेक्ट अच्छा नहीं करती, वो बच्चों के अंदर जादा सही रहता है, क्योंकि बच्चों में हम Traumadol वगएरा ये चीजे इस्तमाल नहीं कर सकते, ये Opioids होते हैं, ये बच्चों में नहीं दे सकते, तो बच्चों में फिर वो ऑप्शन बेतर होता है, कि पैनडॉल वगएरा दे दी उसके लिए, अच्छा यहां पर अगर आप ये देखें, बेसिकली, तो ये हमने क्या बताया, कि ये भी आपको 12 साल से उपर के बच्चों को ही देनी है, तो 12 से उपर के पेशन्ट में आप ये इस्तमाल करते हैं, और इसका बहुत अच्छा एफेक्ट होता है, इसके लावा और हमारे पास कोई पॉइंट मिस, मैं सोच रहा हूं कि पॉइंट मिस ना हो जाए हमारे पास, इसके एसके साब से, हाँ, अच्छा जी, एक और मैं चीज आपको बता देता हूँ, क्योंकि हम लोग क्या आप जादेतों के कितना होता है, जो बच्चों में आप इस्तमाल करते हैं, एक तो न्यूनेट इच का होते हैं, तो वो तो आप छोड़ते हैं, वो पेड्रेटिक के पास ही जाते हैं, उनको जाना भी उधर चाहिए, पेड्रेटिक OPD में, वो ही उनको ट्रेट करेंगे, लेकिन गया चाहिए इस्तमाल करते हैं, आप इस्तमाल करते हैं, यह तो 7 और 10 के लिए होती हैं, यह वो पार हम लोग 5 डेस के लिए देतने हैं, आचा इसके लावा हमारे पास एक और अप्शन होता है कि ये तो इतो गया डो से 5 साल का इसके लावा हमारे पास आता है छे से लेके 11 साल तक का भronics seems almost applicable in the great- 움직 по ग्चा में भी इना जो फैलिट टोना तर कि दोटने में just an rig, झो अट yell, 관ORE लिए थर्फ रफशन में बताया लिए यहां पर वो क्यों चाहिए बता दिया यहां पर फईये लिएतन इसकी साहो होकि यहां पर आप सेवन टूतैन डेस के लिए करते हैं यहां पर आप वडियेजन के लिए लृच एव्ठ वंज आर के लिए इसके लावा एक इसका बेसिकली अगर आप उसके एम जी कैलकुलेट करने के साब से दे रहें तो थोड़ा मुश्किल होता है फाइफ हंड्रेट एम जी पर एम टू यानि के एम स्कॉयर यह डोजिज के हिसाब से भी आप बच्चे को अगर चाहें तो इंजेक्शन दे सकते हैं बारल यह आप्शन ज्यादा बैतर रहता है तो यह टोटल हमारे पास ट्रीटमेंट होती है शिंगल्स की और हम किस तरीके से करते हैं यह हर्पीज जोस्टर की इसके लावा यहाँ पर आपको और एक चीज लिए प्रेवेंशन के लिए वैक्सीन के बारे में आ 2020 से अमेरिकन गाइडलाइन में भी बन देए और इसको हम नॉर्मली इस्तामाल नहीं करते हैं प्रेवेंशन के लिए डायर का पेशन के आप ट्रीटमेंट ही करते हैं तो यह हमारा केस था आच हर्पीज जोस्टर का या शिंगल्स का आई होब आपको यह पसंद आया हो बा थैंक यू वेरी मच अलाहाफिज बाय बाय टेक किया